गुड मॉर्निंग जी, कैसे हो? गुड मॉर्निंग, क्या हाल है भाई? जी क्या हाल है भाई? गुड मॉर्निंग, कैसे हो भाई? माइक वाइक सेट कर लें, ये टी शर्ट ऐसे हो रही है, इसको भी सेट कर लिया जाए। आपके लिए आ गए हैं संडे के सवाल जवाब लेकर। हमारे पास बहुत सारे सवाल आते रहते हैं। नमस्कार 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 जी, कैसे हो भाई, क्या हाल है? आ गए हैं संडे का सवाल जवाब लेकर, Ashok Verma हाजिर हैं वादे के मुताबिक। तो जी हमारे पास सबसे पहला सवाल जो आया है वो आया है इस्माइल नॉलेज 8474 का, और वो बोलते हैं how to create a portfolio. देखो भाई, इस क्वेश्चन के बारे में हमने बनाया है एक पूरा डेडिकेटेड वीडियो, और आप लोग हमारे पुराने वीडियोस जाकर देखते नहीं हो और फिर ऐसे ऐसे सवाल कर लेते हो, तो वो वीडियो जाकर देखो और उस वीडियो का लिंक मैं नीचे दे रहा हूं, और वो ये वाला वीडियो है, आप जाकर इसको चेक करें और आपको यहाँ पर पूरी जानकारी मिल जाएगी कि भाई Portfolio क्या होता है, किस तरह से बनाया जाता है, मतलब सारी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। अगला सवाल है रोहताश कुमार 552 का, सर मैं अपने फोटो का Feedback कैसे लूं, किस से लूं, क्योंकि मैं जो भी फोटो क्लिक करता हूं मुझे सब अच्छा लगता है। ये भी एक बहुत भयंकर सा सवाल है, और ऐसा सवाल इसलिए आता है क्योंकि हर माँ बाप को अपने बच्चे प्यारे लगते हैं और सारे बच्चे प्यारे लगते हैं। इसी तरह फोटोग्राफर्स को भी अपना सारा काम बढ़िया लगता है, और ये बिल्कुल वाजिब सवाल है। ऐसे में आपको करना पड़ेगा ये कि आप किसी ऐसे Photographer से कांटेक्ट बनाओ सोशल मीडिया के थ्रू, या अगर आपके सर्कल में कोई ऐसे Photographer हैं जिनको आप अपना मेंटर मानते हो, जिनके ऊपर आप विश्वास करते हो, जिनको देखकर आपको लगता है कि हाँ ये एक अच्छा काम करते हैं, तो आप उनके पास जाएं, आप उनको अपना काम दिखाएं और उनसे Feedback लें। वरना आप ऐसे गोल गोल घूमते रहेंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा आप क्या गलत काम कर रहे हो, कहाँ पे गलती कर रहे हो और क्या गड़बड़ हो रही है आपके काम में। मतलब लोगों से कांटेक्ट करना पड़ेगा आपको, लोगों को फॉलो करना पड़ेगा और फिर उन्हीं से आप Feedback ले सकते हो। और ऐसी बहुत सारी वर्कशॉप्स भी होती हैं जहां पर लोग Feedback देते हैं, लेकिन वहां पर भी मैं यही बोलूंगा कि अगर कोई अच्छा ढंग का Photographer है तो ही आप उससे Feedback लें, वरना आज के टाइम पे बहुत सारे ऐसे लोग हैं या ऐसे मेंटर्स हैं जो बस तारीफें करते रहते हैं और आपको आपकी गलतियां नहीं बताते। आपको जब तक अपनी गलतियों के बारे में पता नहीं चलेगा तब तक आप आगे नहीं बढ़ सकोगे। और अपन बैठे हैं, हमसे भी Feedback ले सकते हो, लेकिन पेड Feedback है। अगर आप रियली में इंटरेस्टेड हो तो आप मेरे इंस्टाग्राम की प्रोफाइल में जाएं, वहां पर एक लिंक दिया हुआ है, उस लिंक के ऊपर जाकर आप अपनी उत्सुकता को दिखाएं। उसमें ज्यादातर लोग जो सीरियस नहीं है वो आ जाते हैं, मुफ्त में नहीं होगा, पेड Feedback. अगला सवाल है हमारा सूरज का 5588 वाले, कौन सा तरीका सबसे बेस्ट रहेगा if we ask someone to show their photos through the website और अदर प्लेटफॉर्म्स लाइक इंस्टाग्राम और पेक्सल्स। अगर आपको प्रोफेशनली अपनी काम को किसी को दिखाना है तो आपकी एक website होनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक website में जब आप अपना काम दिखाते हो तो जिस बंदे को आप अपना काम दिखा रहे हो वो जानता है कि भाई ये बंदा सीरियस है। वरना इंस्टाग्राम पे तो सब ऐरे गहरे नत्थू खैरे सब बैठे हुए हैं और सभी का काम पड़ा हुआ है। और इंस्टाग्राम पे ज़्यादातर लोग अपना जो काम दिखा रहे होते हैं वो इस तरह से नहीं दिखा रहे होते कि सिर्फ उनका काम ही है। वहाँ पे वो अपने मम्मी की, पापा की, भाई की, बहन की सबकी पिक्चरें डाल रहे हैं, मैंने क्या खाया, आज मैं यहाँ गया था, आज मैं ऐसा लग रहा हूँ। तो वो प्रोफेशनल नहीं लगता है, क्योंकि आपका वहाँ पर जो काम है वो सब बिखरा हुआ है इधर उधर। लेकिन जब आप अपना काम website पे दिखाते हो तो वहाँ पे एक सिस्टमैटिक तरीका होता है, आ, वहाँ पर बड़ी पिक्चरें दिखती हैं, वहाँ पे अलग अलग कैटेगरीज होती हैं, जिस भी तरह का आप काम कर रहे हो तो वो तरीका सबसे बेस्ट है। बाकी आपकी चॉइस है कैसे किसको दिखाना चाहते हो और आप दिखा किसको रहे हो, ये भी बहुत मायने रखता है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं है कि भाई काम देखते कैसे हैं। अगला सवाल आता है भाई शमीम का, मुझे Photography करना है, कैमरा गियर सब कुछ है, छोटा मोटा काम भी किया है, पर अब मैं एक न्यू सिटी में डिलीवरी बॉय का काम कर रहा हूँ क्योंकि काम नहीं मिल रहा, अब मैं क्या करूँ? ओ हो हो हो। तो देखो भाई, अगर आपको काम नहीं मिल रहा है तो दो ही सिचुएशंस हो सकती हैं, या तो आपका काम बेकार है या आपको काम लेना नहीं आता। Photography में बहुत सारे लोगों को ये दिक्कत आती है कि वो बोलते हैं कि हमें काम नहीं मिल रहा, क्योंकि वो सोच के ये बैठे होते हैं कि उनका जो काम है ना वो बहुत फाड़ू काम है और उन्हें सब कुछ आता है। वो अपने कॉम्पिटिटर्स को तो देखते नहीं कि भाई जिसके पास आप काम मांगने जा रहे हो वहां पर और किस तरह के लोग हैं जो काम कर रहे हैं। तो आपको ये देखना पड़ा कि भाई जो और लोग हैं जिनको काम मिल रहा है वो किस तरह का काम मिल रहा है, क्यों मिल रहा है। और दूसरी बात ये है कि भाई आप कितने भी अच्छे Photographer हो, आपका काम कितना भी फाड़ू हो, लेकिन जब आप बिजनेस कर रहे हो या काम को ढूंढ रहे हो तो आपको एक गुड मार्केटिंग पर्सन होना बहुत ज़रूरी है। आपको ये आना चाहिए कि how to sell yourself and your work. So वहां पर हम मात खा जाते हैं। Selling is very important in photography business. तो ये स्किल सीखना बहुत ज़रूरी है। और अगर आप काम कर रहे हो, दूसरी जगह पर गए हो, डिलीवरी बॉय का काम कर रहे हो, तो भाई डिलीवरी बॉय का काम करते रहो और इन चीज़ों के ऊपर अपना काम करो। जिस दिन आप ठीक हो जाओगे, आपके पास फाइनेंशियल situation ठीक हो जाएगी, फिर जाकर कर लेना Photography. Photography कहीं भागे तो जा नहीं रही है, आज नहीं तो कल कर लेना, ठीक है दोस्त। तो भाई अगला सवाल है हमारा यूज़र एम पी थ्री कुछ का, घर में बहुत प्रॉब्लम है इसीलिए काम भी करना पड़ता है, काम करने के चक्कर में हम खुद को time नहीं दे पाते, अपने लिए time कैसे निकालें? देखो भाई, अपने लिए time कैसे निकालें ये तो आप ही निकाल पाओगे।
Time management is the most important thing in life. Time सबके पास उतना ही है, मेरे पास भी 24 घंटे हैं, आपके पास भी 24 घंटे हैं। घर में कितना टाइम दे रहे हो, अपने आप को कितना टाइम दे रहे हो, अपने काम को कितना टाइम दे रहे हो, अपने दोस्तों को कितना टाइम दे रहे हो, वो आपको खुद मैनेज करना पड़ेगा। गड़बड़ सारी यहीं पे होती है कि हम टाइम को ढंग से मैनेज नहीं कर पाते और फिर बोलते हैं कि हमारे पास टाइम नहीं निकल रहा। तो भाई टाइम मैनेजमेंट करोगे तो सब सुखी रहेंगे, आप भी सुखी रहोगे, घर वाले भी सुखी रहेंगे, आपका काम भी सुखी रहेगा। ये बेकार के बहाने बनाना छोड़ो कि मेरे को टाइम नहीं मिल रहा है, मुझे काम करना पड़ता है, ये बेकार के बहाने हैं भाई। हम कितना टाइम वेस्ट कहाँ कर रहे हैं उसको तो हम देखते ही नहीं है और फिर बोलते हैं कि हमारे पास टाइम नहीं है। तो ये गड़बड़ आपकी है, टाइम की नहीं है। और इन सवालों से काफ़ी कुछ आप लोगों को पता चला होगा। और अगर आप लोग भी ऐसे सवाल भेजना चाहते हो और आप चाहते हो कि मैं आपके सवालों का जवाब दूं, तो इस वीडियो के नीचे आप अपने सवाल लिख सकते हो और उन सवालों का जवाब आपको मिल जाएगा अगले संडे। ढंग के सवाल पूछें, थोड़ा एक्सप्लेन करके पूछें कि प्रॉब्लम क्या आ रही है। और भाई जिन जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं करा है वो जाकर जल्दी से सब्सक्राइब करें, वो घंटा वंटा सब दबा दें और ये वाला वीडियो जरूर देखना। नहीं देखा? नहीं देखा ना? मुझे पता था आपने नहीं देखा, क्योंकि आप पीछे तो जाते ही नहीं। पीछे जाओ, बड़ा माल पड़ा हुआ है भाई, और ये वाला वीडियो जरूर चेक करें। मिलते हैं फिर हम अगले Sunday. Take care, bye bye, ciao.